Offered for sale with wild berries in wooden quart. Offered for sale, बेचने के लिए वहाँ पर दुकानदार ने क्या रखा है? वाइल्ड बेरी। बेरी यानी क्या होता है? बेर, जंगली बेर। कहने के तो जंगली बेर हैं, लेकिन बड़े मीठे होते हैं, बड़ा मज़ा आता है उसको खाने में। तो ये जो दुकानदार हैं, ये उस दुकान में अपने क्या रखा था? शेड वाली दुकान में कुछ जंगली बेर रखा था, और वो किसमें? वुडन क्वार्ट में। आ, आ, लकड़ी का, वुडन मतलब लकड़ी का एक तरीके से बर्तन आप समझ लीजिए। लकड़ी के बर्तनों में उसने बेरीज रखे हुए थे। और crook necked golden squash with silver warts. Golden squash जो होता है वो एक तरीके का फल है, उस देश में पाया जाने वाला। ये अमेरिकन पोएट हैं चूँकि, तो अमेरिका का एक तरह का फल है गोल्डन स्क्वॉश। चित्र में यदि देखेंगे तो इसका जो रूप होता है एक तरीके से लौकी जैसा होता है, लंबा पतला। क्रुक नेकेड, क्रुक नेक्ड है एक्चुअली, नेक माने गर्दन, क्रुक माने मुड़ा मुड़ा, टेढ़ा मेढ़ा। तो वो जो लंबी लौकी जैसी चीज़ जो है, जिसे अंग्रेजी में गोल्डन स्क्वॉश कहते हैं, वो मुड़ी हुई है, तुड़ी मुड़ी, सीधी नहीं है। क्रुक मतलब टेढ़ा मेढ़ा, and you are a crook मतलब तुम बहुत चालाक हो, टेढ़ी मेढ़ी बातें करते हो। तो ये क्रुक का मुहावरेदार उपयोग है। Don't be a crook यार, चालाक मत बनो, मतलबी मत बनो, टेढ़ा मेढ़ा मत करो, सीधी बात करो, टॉक स्ट्रेट। तो ये क्रुक नेक, नेक्ड मतलब गला, उसका एक हिस्सा जो था टेढ़ा मेढ़ा था गोल्डन स्क्वॉश का, विथ सिल्वर वार्ट्स, वार्ट्स माने दाग, वार्ट आपके कई बार आप हाथों में देखेंगे वार्ट होता है, this is a wart, mole and wart, mole माने तिल और वार्ट माने एक तरीके का दाग, तो this is a wart. तो इस तरह के दाग गोल्डन स्क्वॉश में थे, वो सिल्वरी रंग के थे, सिल्वर नहीं थे, चांदी नहीं थे, चांदी के रंग के उसमें कुछ दाग पड़ गए थे। ऐसा गोल्डन स्क्वॉश का जखीरा, एक भंडार वहाँ रखा हुआ था, और कुछ लकड़ी के बर्तनों में क्या रखा हुआ था, वुडन क्वार्ट्स में वाइल्ड बेरीज, वाइल्ड माने जंगली, wild animals, wild thought, wild thought एक मुहावरेदार उपयोग है। अरे अचानक कोई सा विचार आ जाए तो इसे वाइल्ड थॉट बोलते हैं। जंगल से अचानक कोई सा विचार आ जाए, दिमाग के जंगल से, तो ऑफ़र करना मतलब देना। तो वो लोग क्या ऑफ़र कर रहे थे, क्या प्रस्तुत कर रहे थे, कौन दुकानदार? वाइल्ड बेरीज और गोल्डन स्क्वॉश, वो भी कोई खास अच्छे नहीं दिख रहे थे। और beauty rest in a beautiful mountain scene, यहाँ और लगा हुआ है। वो क्या ऑफ़र कर रहे थे? और ऑफर्ड फॉर सेल, सेल की स्पेलिंग देखिए, S A L E, sale मने बिक्री, और S E double L, sell मने बेचना, सेल सोल्ड सोल्ड, बेचना बेचा बेचा। टू सेल मने बेचना और सेल मने बिक्री। तो जो 50% रिबेट में क्या होता है, सेल नहीं होता, सेल होता है। आप कई दुकानों में जो फ्लेक्स लगे होते हैं, नोटिस लगा होता है, उसमें लिखा रहता है सेल, मतलब किसी कमी, कुछ कम करके सामान को बेचा जाए तो सेल कहेंगे। तो यहाँ पर ऑफर्ड फॉर सेल, बेचने के लिए वो लोग ये सब रखे थे। और उसके साथ ही beauty rest in a beautiful mountain scene, पीछे बड़ा विहंगम पहाड़ी दृश्य था, उसमें सुंदरता मानो आराम कर रही थी, रेस्ट कर रही थी। रेस्ट करना मतलब आराम नहीं, सुंदरता मानो वहाँ पर आ, दिख रही थी। In a beautiful mountain scene, S C E N E, scene यानी दृश्य, पहाड़ों का रमणीय दृश्य वहाँ दिखाई दे रहा था। यही वो ऑफर कर सकते थे और क्या कर सकते थे। दो चार खाने पीने की चीज़ें थी और यदि आप रुक जाएं तो विहंगम दृश्य पहाड़ का दिखाई देगा। अब आगे क्या होता है, क्या बोलते हैं आगे poet? You have the money, तुम्हारे पास पैसा है। तुम्हारे कार क्या, गाड़ी में आवाजाही करने वाले लोग, धनाढ्य वर्ग के लोग, दुनिया में जो अमीर लोग हैं वे लोग जो सुखी हैं, संपन्न हैं, सर्वगुण संपन्न हैं, उनके बारे में बात करते हुए पोएट कहता है यू हैव द मनी, तुम्हारे पास पैसा है। But if you want to be mean, लेकिन यदि तुम मीन होना चाहते हो, मीन मतलब स्वार्थी, M E A N mean, mean माने स्वार्थी, और एक होता है टू मीन मतलब अर्थ होना, टू मीन मतलब अर्थ होना। I mean you are good, मेरे कहने का अर्थ है कि तुम अच्छे हो, ये तो एक हुआ। और दूसरा होता है mean, you are very mean, क्रिया में मीन का अर्थ होता है क्रिया में अर्थ होना, और संज्ञा में मीन का अर्थ होता है स्वार्थी। विशेषण भी है। ही is very mean, वह बहुत स्वार्थी है। Don't be mean, स्वार्थी मत हो। बी जेनरस, उदार बनो। Don't be mean, be generous, उदार बनो। You have the money, तुम्हारे पास पैसा है। But if you want to be mean, लेकिन यदि तुम स्वार्थी होना चाहते हो, why keep your money and go along? अपना पैसा अपने पास रखे हुए हो और आगे चले जाते हो। ब्रैकेट में लिखा हुआ है दिस क्रॉसली। दिस क्रॉसली मतलब ये गुस्से में कह रहे हैं, क्रोध में कह रहे हैं। कौन? दुकान के लोग, जो दुकान चला रहे हैं बेचारे, वंचित वर्ग के लोग, कमजोर वर्ग के लोग, सर्वहारा वर्ग के लोग। इस वर्ग के लोग जो वहां पर हैं या वो दुकान जो चला रहा है, वो कहता है कि तुम लोग बड़े स्वार्थी हो। वाई कीप your money, अपना पैसा क्यों रखे रहते हो और आगे बढ़े चले जाते हो। पैसा निकालो, खरीदो, बेचो, पैसे को फ्लो करो, उससे आपका भी फायदा, आपके शहर का भी फायदा और हमारा भी फायदा, जिसका जिक्र कवि ने पहले कर दिया है। You will also benefit, your city will also benefit and we will also benefit. The flow of money will help everyone. That is what the poet is trying to say. People are saying, Vanchit people, if you want to be mean, why keep your money? यार पैसा क्यों रखे रहते हो, क्यों रखते हो पैसा, क्रोध में कह रहे हैं। एंड गो अलोंग, और निकल जाते हो। The hurt to the scenery won't be my complaint. ये जो सुंदर दृश्य है, हर्ट, इसमें जो चोट पहुंची है, वो उसकी मैं शिकायत नहीं कर रहा हूं, मैं उसकी शिकायत कतई नहीं कर रहा हूं जो उसकी चोट पहुंची है। It will not be my complaint. Meanness पे उसकी बड़ी नाराजगी है समाज के उस तबके के प्रति जो लोग केवल अपनी ही सोचते हैं, अपना ही भंडार बढ़ाना चाहते हैं। And so the poet further says about this people, in favor of these people, so much as the trusting sorrow of what is unsaid. क्या मतलब है? So much as the trusting sorrow of what is unsaid. जो कुछ कहा नहीं गया है। सॉरो माने दुख और ट्रस्ट माने विश्वास, अनसेड मतलब जो कहा नहीं गया। अब यहां पर देखिए, गौर करिए, अनसेड के बाद दो बिंदी लगी हुई है। ये दो बिंदी क्या कहलाती है अंग्रेजी में? कोलन। कोलन।
अर्थात इसके आगे इसी के कंटिन्यूएशन में कुछ कहा जाता है, तब उसे कोलन लगाते हैं। तो दुकानदारों का कहना है, दुकान में जो बेचारे बैठे हुए हैं कि तुम्हारे पास पैसा है, फिर भी कंजूस बनना चाहते हो, स्वार्थी हो, तो अपना धन अपने पास रखो और अपना रास्ता नापो, चलते बनो। ये नाराजगी क्यों हुई? क्योंकि यदि कभी-कभी कोई उतर जाता है तो वो खरीदने के बदले आलोचना करने लगता है। कैसा दिख रहा है तुम्हारी दुकान, कैसी ये दुकान ने तो यहाँ सुंदरता बिगाड़ दी है और दृश्य खराब कर दिया है। कल्पना करिए, जंगल के उस दुकान में बड़ी मुश्किल से पैसा इकट्ठा करके एक दुकान प्रारंभ की गई गरीब के द्वारा, और वो देखता रहता है कि कोई आए, हजारों गाड़ियां आई गई, प्रतीक्षा करता रहता है कि कोई ग्राहक आए, और एक गाड़ी आती है। कल्पना करिए कितना खुश होता होगा वो। How happy he must be when he see that a car is stopping by, that a car is coming to stop there, and he, you know, he comes out, uh, to the place where things are spread, laid, जहाँ पर सामान उसका रखा हुआ है वहाँ पे आके वो खड़ा हो जाता है और, अ, हो सकता है मुस्कुराता भी होगा, तनाव भी होगा, चिंता भी होगी, खुशी भी होगी, सब कुछ है, मिक्स्ड रिएक्शन उसके मन में हो रहा है। और यहाँ ये उतरते हैं गाड़ी वाले लोग और आलोचना शुरू कर देते हैं, खामियां निकालना शुरू कर देते हैं। तो उस पर ये बड़ा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि हाँ, ये सब चित्र जो है, सीनरी जो है, इसको बेचने के लिए आपके पास पैसा होगा, परंतु आप कंजूस हो बहुत। मन ही मन कहता है, वो उनको कह नहीं पाता। निर्धन या वंचित व्यक्तियों में समाज के कमजोर तबके के लोगों की एक बहुत बड़ी खासियत है कि वे लोग अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर पाते, विरोध नहीं कर पाते, कुछ भय रहता है, कुछ कुंठा रहती है। They, they are afraid of something, maybe of consequences. They are scared. They don't know how to protest. They don't know how to stand up against the wrongs. गलत के सामने कैसे खड़े हो ये उनको विचारों को नहीं मालूम, घबराए रहते हैं। तो अंदर ही अंदर क्रोध में वो कह रहा है अपने को ही कि अरे तुमको नहीं खरीदना है तो मत खरीदो, जाओ यहाँ से, अपना पैसा अपने पास रखो, बड़े कंजूस बने हो और अपना रास्ता नापो। That's all.
कवि यहाँ पर कहता है कि जो सीनिक ब्यूटी है, उस सीनिक ब्यूटी से जो सीनिक ब्यूटी में जो क्षति हो रही है, सुंदरता रमणीयता में जो क्षति हो रही है, क्षति किस कारण? वो छोटी सी पुराने पेंट के तरीके से जो दुकान बनी हुई है, उससे निश्चित रूप से वहाँ की सुंदरता में कमी आई होगी। तो कवि का कहना है कि ये जो भूदृश्य को होने वाली क्षति से मुझे उतनी शिकायत नहीं है, पोएट कह रहे हैं। I am not against the damage that is caused to the beauty of the scene, बल्कि rather I am more unhappy, I am sad at what is not said, जो नहीं कहा गया उसका मुझे ज़्यादा दुख है। Sorrow of what is unsaid. I am not unhappy at the damage caused to the scene so much as the trusting sorrow of what is unsaid. जो नहीं कहा गया है उससे मेरे अंदर ज़्यादा वेदना हो रही है, मुझे ज़्यादा तकलीफ हो रही है। I am feeling very uncomfortable inside for what is not said by whom? Not said by the villagers, the shopkeeper. अंदर ही अंदर वो लोग बेचारे कुल बुला रहे हैं। पोएट उसको महसूस कर रहा है and he speaks about the feeling. Here far from the city we make our roadside stand. मन ही मन ये कह रहा है वो गरीब दुकानदार कि शहर से इतनी दूर, फार फ्रॉम the city, सड़क के किनारे हमने एक दुकान बनाई है, शहर से बहुत दूर। शहर को तो हमने बर्बाद नहीं किया, और यहाँ पर दुकान खोलकर, इतनी दूर में दुकान खोलकर, we ask for some city money to feel in hand. हम we ask for, हम मांगते हैं, ऐसा अर्थ नहीं है इसका। सिटी मनी, शहरी पैसे को हम मांगते हैं, ये अर्थ नहीं है। यद्यपि शब्दार्थ तो यही बन रहा है। And ask for some city money to feel in hand, हाथ में पैसे को महसूस करना चाहते हैं। हम मांग रहे हैं इतनी दूर में दुकान खोलकर आपसे कुछ पैसा, अमीरों से कुछ पैसा, और महसूस करना चाहते हैं वो शहरी पैसा, शहरी पैसे को। पर मांग रहे हैं का अर्थ ये नहीं दान मांग रहे हैं। यहाँ शहर से बहुत दूर हम सड़क के किनारे अपनी एक छोटी सी दुकान बनाते हैं और शहर के कुछ धन को हाथ में महसूस करना चाहते हैं। कैसे महसूस करें? Not by alms, A L M, alm मने दान, डोल मने दान। हम डोल नहीं चाहते, हम आम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कुछ हमसे खरीदो। उस खरीदी बिक्री की एवज में जो पैसा आएगा वो शहर से आ रहा है, हम उसको महसूस करना चाहते हैं। शहरी पैसे का आनंद कुछ अलग ही है। हम शहर के इस धन को हाथ में महसूस करना चाहते हैं। And ask for some city money to feel in hand. देखिए कितनी करुणामयी इसकी याचना है। और मन ही मन वो बेचारा, कल्पना करिए, दुकानदार बड़ी मुश्किल से दुकान खोला है, वहाँ खड़ा है, कुछ पैसा लगाया है, कुछ सामान लाके वहाँ डाला है, और दिन भर लोग आ जा रहे हैं, गाड़ियाँ भाग रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, कोई नहीं रुक रहा है। एक आध रुक भी जाता है तो वो फालतू की बातें करने लगता है, आलोचना करने लगता है, दृश्य को बिगाड़ दिया और सुंदरता को ख़राब कर दिया उसने, और ऐसा वैसा, खरीदारी की तो बातें नहीं कर रहा है। और वहाँ बेचारा दुकानदार उत्सुकता से घर से एकदम निकलते दुकान में आता है कि अरे ग्राहक आया, पर होना कुछ और ही था, वो तो ग्राहक नहीं बल्कि एक आलोचक निकला। He turned out to be a critic, and that makes this man, shopkeeper, very unhappy, very angry. And he says, if you can't buy, you don't want to buy, you are a very miser fellow. Miser mane kanjoos, thrifty mane kanjoos. You are a very miser fellow, you are a very mean fellow. You don't want to spend your money, get out from here, get off from here. Not get out, get off from here. चले जाओ यहाँ से, लेकिन फालतू की बातें ना करो। ये कंप्लेंट जो कर रहे हो कि ऐसा दृश्य बना दिया, बिगाड़ दिया, हम उसके लिए नहीं, उसके लिए मत रुको। जानने की कोशिश करते हैं शहर के कुछ धन को महसूस करने के साथ साथ ये निर्धन लोग ये जानने की भी कोशिश करते हैं कि हमारे जीवन का विकास होगा कि नहीं, हम लोग बढ़ेंगे कि नहीं। To try if it will not make our being expand. Our being मतलब हमारे स्वयं के अस्तित्व को फैलाएगा कि नहीं। एक्सपैंड मतलब फैलाना, एक्सपांशन माने विकास, फैलाव।
तो यहाँ पर द स्कूल बिल्डिंग, स्कूल का एक्सपेंशन हुआ है, मतलब स्कूल की बिल्डिंग में और नई इमारतें जोड़ी गई हैं, नए बच्चों की संख्या जोड़ी गई है, ऐड हुए हैं, तो एक्सपेंशन। तो यहाँ पर वो कहता है and ask for some money to feel, to try if it will not make our being expand. और ये कोशिश करते हैं कि क्या हमारे जीवन का विकास नहीं होगा। The polished traffic passed with a mind ahead. The polished traffic passed with a mind ahead. Polish करना तो आप जानते हैं, चमकाना, जूते को पॉलिश करना, कार को पॉलिश करना, आदि आदि। ट्रैफिक को भी पॉलिश करते हैं क्या? नहीं। तो यहाँ पे ट्रैफिक का अर्थ क्या है? जैसा मैंने बताया, गाड़ियां, आवाजाही। किन की आवाजाही? जंगल के सड़कों पर किन की आवाजाही होती है? कारों की, चमचमाती कारें, कार की एक से एक मॉडल्स, एक से एक रंग, एक से एक चमक, एक से एक साइज, और वो गाड़ियाँ चले जा रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, और वहाँ कोने में वो एक गुमटी नुमा दुकान है, वो प्रतीक्षा कर रही है कि कोई आए तो, कोई रुके तो। क्या होता है, हम लोग जब कार से जाते हैं, बस से जाते हैं, खासकर कार से या मोटरसाइकिल से, तो हम ऐसे दुकानों की अनदेखी करते हुए चले जाते हैं। हमारा ध्यान कहीं और रहता है। बहुत से लोग को पता भी नहीं लगता कि अच्छा ऐसी कोई दुकान हमने पार की। जब तक कि हमको किसी चीज़ की खास ज़रूरत ना हो, हम दाएं बाएं नहीं देखते। ये गुमटी नुमा दुकान चाह रही है कि हमें देखो, हमारा फ़ायदा होगा, आपका तो होगा ही, हमारा भी होगा, हमको कुछ पैसा मिलेगा, लेकिन भीख नहीं, दान नहीं, हमारी मेहनत का पैसा, हमारी दुकान में रखी हुई चीज़ की एवज में कुछ पैसा मिलेगा। तो अब यहाँ कहता है the polished traffic passed with a mind ahead. A mind, एक सूत्री कार्यक्रम रहता है, एक दिमाग रहता है गाड़ी में बैठे हुए लोगों का। पॉलिश्ड ट्रैफिक, चमकदार कारें, ये जो चमकदार कारें हैं ये गुजर रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, और एक सूत्री कार्यक्रम है, इनके दिमाग में एक ही चीज़ है, बस चले जाना, गंतव्य स्थल की ओर भागना। बिलासपुर जाना है तो रायपुर से बिलासपुर बस सीधा जा रहे हैं, दाएं बाएं। क्या करना है दुकानों से हमको, क्या करना है दुकान चलाने वालों से, हमारा क्या ताल्लुकात, हमको तो अपना लक्ष्य पे पहुंचना है।
तो कवि कहता है the polished traffic, अर्थात चमकदार चमचमाती गाड़ियाँ, passed with a mind ahead, अपना एक दिमाग उन सबका रहता है, जाओ आओ आवाजाही करते रहो। और या if ever aside moment, यदि कभी असाइड मतलब असाइड का अर्थ होता है किनारे आ जाए, if ever aside a moment then out of sorts, यदि हम देखें तो कभी-कभी ऐसा क्षण आता है आउट ऑफ सॉर्ट्स मतलब कुछ अलग महसूस होता है। Then out of sorts at having the landscape marred with the artless paint, और यदि कभी कोई सी गाड़ी आ गई, if ever, if ever यदि कभी, असाइड किनारे आ गई, एक क्षण के लिए कोई गाड़ी आ जाती है तो वो एक अलग व्यवहार करते हैं, आउट ऑफ सॉर्ट, उनको लगता है कि ये कुछ अलग चीज़ हो रही है यहाँ पे, यहाँ कुछ अलग दिख रहा है, क्या क्या करते हैं वो, at having the landscape marred with artless paint. यदि कभी गाड़ी, एक तो गाड़ी कोई से रुकती नहीं, सब आते हैं जाते हैं, उनको दुकानदार दुकान से मतलब नहीं, दुकान की दिक्कतों से मतलब नहीं, और भावनाएँ तो है ही नहीं, करुणा की भावना तो रहती ही नहीं। लेकिन यदि फिर भी कोई एक आध रुक गया, किनारे आ गया, तो वो दुकान नहीं देखता, वो क्या बोलता है, अरे यार इतनी सुंदर लैंडस्केप जो दृश्य दिख रहा है उसको इस दुकान ने बिगाड़ दिया है। आर्टलेस पेंट, पेंट कर दिया है बड़े बदरंगे तरीके से। वो दुकान जो छोटी सी थी, गरीब की दुकान थी, क्या वो कलाकारी करेगा? क्या पैसा खर्च करके किसी पेंटर को बुलाएगा? उसने डब्बा खरीदा होगा और छोटे-छोटे जो भी सस्ते में रंग मिले होंगे उससे उसने शेड को बना दिया जो नया था, और उस शेड को बना दिया और वो बड़ा खुश हो गया कि मेरी दुकान शुरू हो गई। देखिए वो कितना खुश हो रहा होगा वो कि अब वो कमाएगा, उम्मीद कर रहा होगा कि अब मेरे को कुछ पैसा मिलेगा, कमाई का एक जरिया मेरा शुरू हो गया अब यहाँ दुकान खोलने से। एक और उस निर्धन व्यक्ति में जंगल में जो दुकान खोला हुआ उसके मन में एक खुशी है, ये संतुष्टि है कि मैंने अपनी थोड़ी बहुत पूंजी लगाकर एक शेड खोला है, थोड़ी बहुत पूंजी लगाकर इस दुकान में कुछ माल रखा है। एक तो कोई देखता नहीं, कोई रुकता नहीं, सब भागे चले जा रहे हैं अपने अपने लक्ष्य की ओर। लेकिन फिर भी यदि कोई रुक गया तो टू मार मतलब बिगाड़ देना।
इसका उल्टा होता है टू मेक। टू मेक माने बनाना, टू मार माने बिगाड़ देना। इसीलिए एक फ्रेज है अंग्रेजी में, टू मेक और मार, या तो मैं बनाऊंगा या मैं बिगाड़ दूंगा। मेक का ऑपोजिट है mar, M A R. Marred with artless paint, बिगाड़ दिया है, आर्टलेस, कोई कला नहीं है उसमें। ऐसा पेंट मार के ब्रश चलाकर जो इतना सुंदर जो लैंडस्केप है उसको ये दुकान ने बिगाड़ दिया। अब सोचिए, दुकानदार निर्धन दिन भर वहाँ खड़ा रहता है, प्रतीक्षा करता है कोई आए और खरीदे और मोल भाव करे, और देखता है एक गाड़ी रुकती है। सोचिए उसको कितनी खुशी हो रही होगी, अरे गाड़ी रुकी, कोई ग्राहक आया, शायद माल खरीदेगा, मेरे को कुछ पैसा मिलेगा। इस उम्मीद में वो ना देखता है, मुस्कुराता है, भगवान से प्रार्थना करता है कि हाँ ग्राहक रुके और उसे वो कुछ चीज़ खरीदे। तो यहाँ तो उल्टा ही दृश्य है, एक गाड़ी रुकती है कभी-कभी और वो गाड़ी के लोग आलोचना करने लगते हैं, खामियां देखने लगते हैं, ये कहने लगते हैं यह ये देखो ये दुकान खोल के बैठ गया यहाँ, और ये जो दृश्य है मनोरम दृश्य, इतना विहंगम दृश्य इस जंगल का, इस पहाड़ी का, उसमें एक धब्बे जैसा ही काम कर रही है दुकान, सारी सुंदरता को बिगाड़ दिया है उसने, मार कर दिया है, और वो भी ऐसे हल्के फुल्के पेंट से। मतलब ये गाड़ी वाले लोग, चमचमाती कारों में आने जाने वाले लोग, दूसरे शब्दों में धनी लोग, इनमें निर्धन लोगों के प्रति कोई भावना नहीं रहती। निर्धन लोगों के प्रति वंचित लोग, निर्धन से ज़्यादा उचित शब्द होगा वंचित, ऐसे लोगों के प्रति इनके मन में कोई फीलिंग ही नहीं है। बिना सोचे समझे उस दुकानदार की दिक्कतों को जाने, तकलीफ को जाने, बिना इसके जाने बस आलोचना कर दी कि दुकान खोल के देखो इसने यहाँ की सुंदरता भी बिगाड़ दी। At having the landscape marred with artless paint of signs, S I G N S, sign माने चिन्ह, of signs with N turned wrong and S turned wrong. ये क्या है साइन एन और एस? एन मतलब नॉर्थ नहीं होता, एस माने साउथ नहीं होता। आप जब लंबी यात्रा में निकलेंगे 50-100 किलोमीटर की रोड की यात्रा पर, तो कभी-कभी आप पाएंगे कि खासकर पहाड़ियों में या घुमावदार सड़कों में एन चिन्ह का एक साइन बोर्ड रहता है, कभी-कभी एस का साइन बोर्ड रहता है। ये दिशा नहीं बताता, दिशा तो आप उधर चले जा रहे हैं, तो ये क्या बताता है? तो इसे दिशा ना समझे, पहली बात तो ये नॉर्थ और साउथ नहीं है। ये बताता है कि आपकी जो सड़क है आगे वो एन शेप में है, इसलिए थोड़ा संभल कर चलाएँ। एन शेप में सड़क मुड़ेगी, एकदम स्टीप टर्न होगा और फिर थोड़ी देर बाद फिर ऊपर जाएगी सड़क, तो इसलिए संभल कर चलाएँ, धीरे चलें, स्पीड पे नियंत्रण रखें। इस वार्निंग के साथ सड़क विभाग जो है ऐसे साइन बोर्ड बनाता है आगे के खतरों से आपको बचाने के लिए। ऐसी एस क्या है? एस मतलब सड़क घुमावदार है, तो इसलिए गाड़ी की स्पीड पर नियंत्रण रखें, हॉर्न देते रहें। घुमावदार सड़क पे दिखाई नहीं देता तो कम से कम आवाज़ तो सुनाई देगी हॉर्न की, तो हॉर्न बजाते हुए चलें। तो ये जो साइन है, ये साइन भी वहाँ बने हुए थे, वो उसको उल्टे लगे हुए थे, अर्थात एस जो था वो उल्टा लगा था, एन भी जो था वो उल्टा लगा था। ऐसा ये लोग गाड़ी में आने जाने वाले लोग बोल रहे हैं, अरे ये नॉर्थ क्या लिखा है, अरे ये साउथ क्या लिखा है। नॉर्थ साउथ नहीं है, वो तो सड़क की मोड़ का इशारा है। तो ये अमीर लोग जो हैं कुछ भी अनर्गल बकते हुए अपना काम अपना चले जा रहे हैं। दिशा का जो, जो बोर्ड लगा है उसको दिशा का बोर्ड मानते हुए, नॉर्थ और साउथ की दिशा का बोर्ड मानते हुए वे आलोचना कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। वो नॉर्थ और साउथ के बोर्ड नहीं है, वो सड़क के मोड़ को दिखाने का, सड़क के जो स्टीप टर्न्स हैं उसकी ओर इशारा करता है। Of signs that with N turn wrong and S turn wrong, ऐसा आलोचना कर रहे हैं वो लोग। आप समझ सकते हैं कितने मूर्ख होते हैं बहुत से लोग, और सिवाय आलोचना के इनके पास कुछ और नहीं होता। खामियाँ निकालने के, कमियाँ बताने के इनके पास कुछ नहीं होता, क्योंकि इनकी जेब में पैसा होता है, पैसा बोलता है। कवि ऐसे पैसा बोलने वालों को जागरूक करना चाहते हैं वंचित लोगों की भावनाओं के प्रति, जगाना चाहते हैं उनको कि थोड़ा इनकी भी सोचो। So of signs that with N turned wrong and S turned wrong, offered for sale with wild berries in wooden quart, offered for sale.
बेचने के लिए वहाँ पर दुकानदार ने क्या रखा है? वाइल्ड बेरी। बेरी यानी क्या होता है? बेर, जंगली बेर। कहने के तो जंगली बेर हैं, लेकिन बड़े मीठे होते हैं, बड़ा मज़ा आता है उसको खाने में। तो ये जो दुकानदार हैं, ये उस दुकान में अपने क्या रखा था? शेड वाली दुकान में कुछ जंगली बेर रखा था, और वो किसमें? वुडन क्वार्ट में। आ, आ, लकड़ी का, वुडन मतलब लकड़ी का एक तरीके से बर्तन आप समझ लीजिए। लकड़ी के बर्तनों में उसने बेरीज रखे हुए थे। और crook necked golden squash with silver warts. Golden squash जो होता है वो एक तरीके का फल है, उस देश में पाया जाने वाला। ये अमेरिकन पोएट हैं चूँकि, तो अमेरिका का एक तरह का फल है गोल्डन स्क्वॉश। चित्र में यदि देखेंगे तो इसका जो रूप होता है एक तरीके से लौकी जैसा होता है, लंबा पतला। क्रुक नेकेड, क्रुक नेक्ड है एक्चुअली, नेक माने गर्दन, क्रुक माने मुड़ा मुड़ा, टेढ़ा मेढ़ा। तो वो जो लंबी लौकी जैसी चीज़ जो है, जिसे अंग्रेजी में गोल्डन स्क्वॉश कहते हैं, वो मुड़ी हुई है, तुड़ी मुड़ी, सीधी नहीं है। क्रुक मतलब टेढ़ा मेढ़ा। And you are a crook मतलब तुम बहुत चालाक हो, टेढ़ी मेढ़ी बातें करते हो। तो ये क्रुक का मुहावरेदार उपयोग है। Don't be a crook यार, चालाक मत बनो, मतलबी मत बनो, टेढ़ा मेढ़ा मत करो, सीधी बात करो, टॉक स्ट्रेट। तो ये क्रुक नेक, नेक्ड मतलब गला, उसका एक हिस्सा जो था टेढ़ा मेढ़ा था गोल्डन स्क्वॉश का, विथ सिल्वर वार्ट्स, वार्ट्स माने दाग, वार्ट आपके कई बार आप हाथों में देखेंगे वार्ट होता है, this is a wart, mole and wart, mole माने तिल और वार्ट माने एक तरीके का दाग, तो this is a wart. तो इस तरह के दाग गोल्डन स्क्वॉश में थे, वो सिल्वरी रंग के थे, सिल्वर नहीं थे, चांदी नहीं थे, चांदी के रंग के उसमें कुछ दाग पड़ गए थे। ऐसा गोल्डन स्क्वॉश का जखीरा, एक भंडार वहाँ रखा हुआ था, और कुछ लकड़ी के बर्तनों में क्या रखा हुआ था? वुडन क्वार्ट्स में वाइल्ड बेरीज, वाइल्ड माने जंगली, wild animals, wild thought, wild thought एक मुहावरेदार उपयोग है। अरे अचानक कोई सा विचार आ जाए तो इसे वाइल्ड थॉट बोलते हैं। जंगल से अचानक कोई सा विचार आ जाए, दिमाग के जंगल से।
तो ऑफ़र करना मतलब देना। तो वो लोग क्या ऑफ़र कर रहे थे, क्या प्रस्तुत कर रहे थे? कौन दुकानदार? वाइल्ड बेरीज और गोल्डन स्क्वॉश, वो भी कोई खास अच्छे नहीं दिख रहे थे। और beauty rest in a beautiful mountain scene, यहाँ और लगा हुआ है। वो क्या ऑफ़र कर रहे थे? और ऑफर्ड फॉर सेल, सेल की स्पेलिंग देखिए, S A L E, sale मने बिक्री, और S E double L, sell मने बेचना, सेल सोल्ड सोल्ड, बेचना बेचा बेचा। टू सेल मने बेचना और सेल मने बिक्री। तो जो 50 परसेंट रिबेट में क्या होता है? सेल नहीं होता, सेल होता है। आप कई दुकानों में जो फ्लेक्स लगे होते हैं, नोटिस लगा होता है, उसमें लिखा रहता है सेल, मतलब किसी कमी, कुछ कम करके सामान को बेचा जाए तो सेल कहेंगे। तो यहाँ पर ऑफर्ड फॉर सेल, बेचने के लिए वो लोग ये सब रखे थे। और उसके साथ ही beauty rest in a beautiful mountain scene, पीछे बड़ा विहंगम पहाड़ी दृश्य था, उसमें सुंदरता मानो आराम कर रही थी, रेस्ट कर रही थी। रेस्ट करना मतलब आराम नहीं, सुंदरता मानो वहाँ पर आ, दिख रही थी। In a beautiful mountain scene, S C E N E, scene यानी दृश्य, पहाड़ों का रमणीय दृश्य वहाँ दिखाई दे रहा था। यही वो ऑफर कर सकते थे और क्या कर सकते थे। दो चार खाने पीने की चीज़ें थी और यदि आप रुक जाएं तो विहंगम दृश्य पहाड़ का दिखाई देगा। अब आगे क्या होता है, क्या बोलते हैं आगे poet? You have the money, तुम्हारे पास पैसा है। तुम्हारे कार क्या? गाड़ी में आवाजाही करने वाले लोग, धनाढ्य वर्ग के लोग, दुनिया में जो अमीर लोग हैं वे लोग जो सुखी हैं, संपन्न हैं, सर्वगुण संपन्न हैं, उनके बारे में बात करते हुए पोएट कहता है you have the money, तुम्हारे पास पैसा है। But if you want to be mean, लेकिन यदि तुम मीन होना चाहते हो, मीन मतलब स्वार्थी, M E A N mean, mean माने स्वार्थी, और एक होता है टू मीन मतलब अर्थ होना, टू मीन मतलब अर्थ होना। I mean you are good, मेरे कहने का अर्थ है कि तुम अच्छे हो, ये तो एक हुआ। और दूसरा होता है mean, you are very mean. क्रिया में मीन का अर्थ होता है क्रिया में अर्थ होना, और संज्ञा में मीन का अर्थ होता है स्वार्थी, विशेषण भी है। He is very mean, वह बहुत स्वार्थी है। Don't be mean, स्वार्थी मत हो, बी जेनरस, उदार बनो।